Welcome to the Prayagraj institute. Daily current affair की सीरीज में आज हम लोग बात करेंगे 11 अक्टूबर से संबंधित अति महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले प्रश्न के साथ। हाल ही में चुनाव आयोग इलेक्शन कमीशन ने कुल कितने राज्यों में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान किया है? तो राज्यों की संख्या है पांच। तो पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव का ऐलान कर दिया गया है और चुनाव आयोग ने चुनाव आयोग ने यह घोषणा 9 अक्टूबर को किया। तो चुनाव आयोग ने 9 अक्टूबर को पांच राज्यों मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और मिजोरम में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया है। मिजोरम में 7 नवंबर को, मध्य प्रदेश में 17 नवंबर को मतदान होगा। वहीं छत्तीसगढ़ में दो चरणों मतलब कि दो फेज में चुनाव होगा। छत्तीसगढ़ में एक होगा 7 नवंबर को और दूसरा फेज कंप्लीट होगा 17 नवंबर को। फिर 23 नवंबर को राजस्थान में चुनाव है और 30 नवंबर को तेलंगाना में वोट डाले जाएंगे। सभी पांच राज्यों में एक साथ सभी पांच राज्यों में एक साथ 3 दिसंबर को रिजल्ट आ, आ जाएगा। ठीक है, तो ये जो है वोटिंग की डेट है और जो रिजल्ट आएगा वो 3 दिसंबर को आएगा इन पांचों राज्यों के चुनाव का नतीजा। अब हम बात कर लें कि जो चुनाव आयोग है, इलेक्शन कमीशन है, ठीक, उसके मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? तो वर्तमान में जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं, वो हैं श्री राजीव कुमार। इसके साथ दो इलेक्शन कमिश्नर जो हैं वो हैं श्री अनूप चंद्र पांडे और दूसरे हैं श्री अरुण गोयल। तो जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं और साथ में जो इलेक्शन कमिश्नर हैं, इनका नाम जरूर याद रखिए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर वर्तमान में है श्री राजीव कुमार और निर्वाचन आयुक्त अनूप चंद्र पांडे और श्री अरुण गोयल हैं। अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हमारे सामने जो अगला प्रश्न है कि हाल ही में हुरन इंडिया द्वारा जारी 360 one wealth Hurun India rich list 2023 के अनुसार भारत के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? तो जी हाँ, आप जानते हैं मुकेश अंबानी। तो मुकेश अंबानी जो है 360 one wealth Hurun India rich list 2023 के अनुसार भारत के सबसे अमीर व्यक्तियों में शामिल हैं। तो हुरन इंडिया ने भारत के सबसे अमीर व्यक्तियों की बारहवीं, ध्यान दीजिएगा, ये ट्वेल्थ एनुअल रैंकिंग जारी कर दी है और 10 अक्टूबर को जारी 361 wealth Hurun India rich list 2023 में मुकेश अंबानी 8.08 लाख करोड़ रुपए के वेल्थ के साथ टॉप पर हैं। इसके साथ ही अडानी ग्रुप के चेयरमैन गौतम अडानी को पीछा छोड़ते हुए रिलायंस इंडस्ट्री के चेयरमैन मुकेश अंबानी सबसे अमीर भारतीय बन गए हैं। तो किसको पछाड़ा है इन्होंने? तो अडानी ग्रुप के चेयरमैन गौतम अडानी को।
अगला प्रश्न यह है कि हाल ही में शटलर सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी की जोड़ी ने BWF badminton world federation ranking कौन सा स्थान हासिल किया है? जी हाँ, इन्होंने हासिल किया है पहला स्थान। तो सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी की स्टार शटलर जोड़ी बीडब्ल्यूएफ रैंकिंग में नंबर एक पर पहुँच गए हैं और यह पहली भारतीय जोड़ी है जिसने यह मुकाम हासिल किया है। तो 10 अक्टूबर 10 अक्टूबर को बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन ने बीडब्ल्यूएफ की ताजा रैंकिंग जारी की और सात्विक और चिराग की जोड़ी के अब बानवे हजार चार सौ ग्यारह पॉइंट हैं। अगला प्रश्न यह है कि फिलिस्तीन के आतंकी संगठन हमास, फिलिस्तीन के आतंकी संगठन हमास के खिलाफ इजराइल ने किस अभियान को लॉन्च किया है? तो यह अभियान है operation iron swords, option A. तो ऑपरेशन आयरन स्वॉर्ड्स जो है फिलिस्तीन के आतंकी संगठन हमास के खिलाफ इजराइल ने लॉन्च किया है। तो फिलिस्तीन के आतंकी संगठन हमास ने सात अक्टूबर, 7 अक्टूबर को इजराइल पर रॉकेट से हवाई हमले शुरू कर दिया और मात्र 20 मिनट में ही 5000 रॉकेट दाग दिए। हमास ने अपने इस हमले को al-Aqsa फ्लड ऑपरेशन नाम दिया है, इसको भी याद रखिए। तो हमास ने इस हमले का क्या नाम रखा है? तो al-Aqsa फ्लड ऑपरेशन। और हमास के हमले के बाद इजराइल ने युद्ध की घोषणा कर दी और इजराइल ने अपने दुश्मन के खिलाफ operation iron, iron swords launch किया। तो इजराइल के द्वारा जो ऑपरेशन चलाया जा रहा है उसका नाम है ऑपरेशन आयरन स्वॉर्ड्स और जो हमास ने इस हमले को नाम दिया था उसका नाम दिया था al-Aqsa फ्लड ऑपरेशन। अगला प्रश्न यह है कि भारत का पहला हरित ऊर्जा पुरातात्विक स्थल बनने वाला तट शोर मंदिर कहाँ स्थित है? ठीक है, फिर से इस प्रश्न को देखिए, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। भारत का पहला हरित ऊर्जा पुरातात्विक स्थल बनने वाला तट शोर मंदिर कहाँ स्थित है? जी हाँ, ये है तमिलनाडु में। तो यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल के रूप में प्रसिद्ध तमिलनाडु के मामल्लपुरम में स्थित ऐतिहासिक शोर मंदिर भारत का पहला हरित ऊर्जा पुरातत्व स्थल बन गया है और यह Renault Nissan technology and business centre India, Renault Nissan tech और hand in hand India H I H के बीच एक सहयोगात्मक पहल ग्रीन हेरिटेज प्रोजेक्ट के सफल कार्यान्वयन के माध्यम से संभव हुआ है। अगला प्रश्न यह है कि हाल ही में अमेरिका के किस शहर में सबसे बड़े अक्षरधाम मंदिर का उद्घाटन किया गया है?
तो ये है न्यू जर्सी, ठीक, न्यू जर्सी में। इसके साथ आपको ये भी ध्यान में रखना है कि अमेरिका में बना यह जो मंदिर है दूसरा सबसे बड़ा हिंदू मंदिर है, ठीक है। अब चलते हैं थोड़ा डिटेल में। अमेरिका के शहर न्यू जर्सी में 8 अक्टूबर को सबसे बड़े अक्षरधाम मंदिर का उद्घाटन हुआ और मंदिर को बनाने का काम 2015 से शुरू होकर 2023 तक चला। अक्षरधाम मंदिर 12 साल में बनकर तैयार हुआ है, जिसमें 12,500 मतलब कि साढ़े बारह हजार स्वयं सेवकों ने काम किया है। एक सौ पचासी एकड़, 185 एकड़ में फैले अक्षरधाम परिसर में 10,000 से ज्यादा मूर्तियां हैं। तो मूर्तियों की संख्या जो है 10,000 से ज्यादा है और यह मंदिर परिसर जो है एक सौ पचासी एकड़ में फैला हुआ है और साढ़े बारह हजार स्वयं सेवकों ने इसमें काम किया है। और 2015 से ही इसका काम प्रारंभ हुआ और 2023 में संपन्न हुआ। तो 12 साल लग गए इस मंदिर के निर्माण में। तो अमेरिका में जो बना यह अक्षरधाम मंदिर है वह दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा हिंदू मंदिर है। अगला प्रश्न यह है कि प्रतिवर्ष मतलब कि हर साल विश्व अंतरिक्ष सप्ताह कब मनाया जाता है? तो विश्व अंतरिक्ष सप्ताह जो है वो 4 से 10 अक्टूबर तक हर साल मनाया जाता है। तो अंतरिक्ष विज्ञान प्रौद्योगिकी में प्रगति का जश्न मनाने के लिए कई संगठनों द्वारा प्रतिवर्ष 4 से 10 अक्टूबर तक विश्व अंतरिक्ष सप्ताह आयोजित किया जाता है। और W S W world space week 2023 का विषय है स्पेस एंड इंटरप्रेन्योरशिप। यहाँ पे देख सकते हैं क्या है स्पेस एंड इंटरप्रेन्योरशिप, यह 2023 की थीम है। तो world space week association, Sierra Nevada corporation, Lockheed Martin corporation और एयरबस सहित प्रायोजकों द्वारा समर्थित इन वैश्विक कार्यक्रमों का आयोजन और प्रचार करता है। अगला प्रश्न यह है कि विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? ठीक, तो विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस है हर साल 10 अक्टूबर को, ऑप्शन सी 10 अक्टूबर को मनाया जाता है। तो वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे 10 अक्टूबर को हर साल मनाया जाता है। तो विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस प्रत्येक वर्ष 10 अक्टूबर को मानसिक स्वास्थ्य शिक्षा के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है और यह पहली बार उन्नीस सौ बानवे में विश्व मानसिक स्वास्थ्य संघ की पहल पर मनाया गया था, जो एक वैश्विक मानसिक स्वास्थ्य संगठन है जिसके सदस्य और संपर्क 150 से अधिक देशों में है। विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस 2023 की थीम के बारे में बात कर लेते हैं। तो mental health is a universal human right. फिर से देखिए, mental health is a universal human right 2023 के विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस की थीम है। अर्थात मानसिक स्वास्थ्य एक सार्वभौमिक मानव अधिकार है, ये याद रखिए।
भारत ने किस दिन को अच्छा विनिर्माण अभ्यास दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो यह आज ये 10 अक्टूबर। तो भारतीय दवाओं की खराब गुणवत्ता में सुधार पर ध्यान केंद्रित करने के लिए सरकार ने Indian drugs manufacturers association IDMA के साथ मिलकर 10 अक्टूबर को पहला राष्ट्रीय वर्तमान अच्छा विनिर्माण अभ्यास दिवस सीजीएमपी दिवस मनाने की योजना बनाई है। और इस पहल का उद्देश्य उत्पाद की गुणवत्ता, जो प्रोडक्ट की क्वालिटी है, उसमें सुधार और रोगी सुरक्षा सुनिश्चित करने पर ध्यान देने के साथ दवा निर्माण में सीजीएमपी दिशा निर्देशों के पालन के महत्व को रेखांकित करना है। यह वीडियो आपको कैसा लगा, जैसा भी लगा हो आप अपने सुझाव जो है कमेंट बॉक्स में जरूर दें। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।